तो यार एक और नया दिन, एक और नई गाड़ी। फाइनली भाई लोग Scorpio 2022 के जो है वो इमेजेस हमारे सामने लीक होके आ चुके हैं। इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल में मैं बताने वाला हूँ। साथ में ये भी बात करेंगे कि क्या मैं वो बुक कर रहा हूँ स्कॉर्पियो या नहीं, मुझे कैसी लगती है, मेरी क्या राय है नए वाले एंड पुराने वाले डिज़ाइन को लेकर, वो सब कुछ बात करेंगे। अभी कुछ दिन से Mahindra के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे टीजर डाले जा रहे थे, big daddy of SUVs coming करके। उसमें थोड़ी थोड़ी झलक तो दिखा रहे थे गाड़ी के बारे में, बट प्रॉपर डिटेल्स हमें या फिर रियल फोटोज अभी तक नहीं निकल के आई थी। इससे पहले काफ़ी सारी अलग अलग लोकेशंस पे कैमोफ्लेज वाली स्कॉर्पियो हमें देखने को मिलती थी। अच्छा एक चीज़ और क्लियर कर दूं भाई, अभी तक हमें ये नहीं पता कि ये स्कॉर्पियो ही है या फिर कोई और गाड़ी है। उसके बारे में भी आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा क्या ये रियल में स्कॉर्पियो है कि दूसरी कोई गाड़ी आ रही है, क्योंकि बैजिंग हमें किसी भी गाड़ी में अभी तक नहीं देखने को मिली है, चाहे वो Leaked Images हो या फिर कैमोफ्लेज वाली हो या फिर ट्रेलर हो, ट्रेलर टीजर जो भी आप कह सकते हो। अब ये वाली जो फोटोज है ना रियल बिना कैमोफ्लेज की, ये Instagram का एक पेज है Scorpio underscore two thousand twenty two underscore official करके, यहाँ पर फोटोज डाली गई है तीन चार, और आज ये लीक हुई है तो मैंने सोचा आपके लिए वीडियोस बना दी जाए फटाफट से। ये जो इमेजेस है भाई रियल इमेजेस है, बिल्कुल फैक्ट्री में आप देख सकते हो। हालांकि इसमें जो लोगो लगा हुआ है ना Mahindra का, वो पुराने वाला ही है, बट चिंता मत करो, आपको जो गाड़ियां मिलेगी या फिर जो लॉन्च होगी गाड़ी उसमें आपको नया लोगो ही देखने को मिलेगा। और इस वाले Instagram पेज का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चेकआउट कर सकते हो वहां पर जाकर। गाड़ी की फ्रंट साइड की लुक की बात करें तो भाई मुझे तो बहुत अच्छा डिजाइन लग रहा है। हालांकि ये वाला डिजाइन काफी लोगों को पसंद नहीं आ रहा है, उनको पुरानी वाली स्कॉर्पियो पसंद आती है, बट सच्ची बताऊं गुस्सा मत होना इस बात पे, बट मुझे पुरानी वाली स्कॉर्पियो बिल्कुल पसंद नहीं थी, चलाने के मामले में भी और लुक्स के मामले में भी। हालांकि ऊंची ऊंची गाड़ी लगती थी काफ़ी, बट मुझे उस तरह की गाड़ियाँ पसंद नहीं है। मुझे थोड़ी सी मॉडर्न डिज़ाइन वाली गाड़ियाँ ज़्यादा पसंद आती है, जैसे अपनी X U V seven hundred हो गई, तो ये भी डिज़ाइन जो है वो X U V seven hundred या फिर आप ग्लोस्टर से मिलता जुलता कह सकते हो थोड़ा सा। तो मुझे ये नया वाला डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आ रहा है। बाकी सबकी अपनी अपनी राय है, आपकी क्या वो है वो कमेंट सेक्शन में एक बार बता देना। फ्रंट साइड में आप देख सकते हो जो सी शेप डीआरएल है वो अभी तक इसमें लगाए नहीं गए हैं। इसका बोनेट आप देख सकते हो खुला हुआ है सामने से इंजन वाला, और यहाँ पर कोई भी हाइड्रोलिक्स देखने को नहीं मिलते क्योंकि डंडा लगा के भाई अटकाया गया बोनेट को। बैक साइड की बात करें तो बॉक्सी डिजाइन मिलता है आपको इस गाड़ी के अंदर। और जो सबसे मेन चीज, काफी लोगों को स्कॉर्पियो में जो पीछे का डिक्की खुलती थी ना साइडवेज, वो पसंद थी, तो इसमें भी वही सेम चीज बरकरार रखी गई है। कम से कम उस मामले में आपको कोई भी निराशा नहीं होगी। साथ ही साथ इसमें आपको एलईडी टेल लैंप्स मिलते हैं, और ये वही वाले टेल लैंप्स है भाई जो करोल बाग में लीक हुए थे कि नई वाली स्कॉर्पियो में मिलेंगे, तो सेम डिजाइन वही सेम चीज आपको इसमें मिल रही है। इसके अलावा बैक में आपको एक वाइपर मिल जाता है बड़ा सा। साइड प्रोफाइल की बात करें तो मुझे भाई बिल्कुल डिट्टो ग्लोस्टर लग रही है, क्योंकि मैंने जब ग्लोस्टर बुक करवाई थी ना, मतलब मैंने बहुत रिसर्च करी थी, बहुत बार चला के भी देखी, तो इसका शेप डिजाइन और जो ऊंचाई है ना वो पूरी ग्लोस्टर जैसी लग रही है। इसमें आपको टेन स्पोक एलोय व्हील्स मिल जाते हैं जो थोड़े छोटे ऐसे सत्रह इंचेस के होंगे, या फिर ये हो सकता है जो ऊंचे वेरिएंट्स है उसमें आपको अठारह इंच के मिल जाए, इसमें सत्रह इंच है। इस गाड़ी में आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाते हैं, साथ ही साथ भाई 360 डिग्री कैमरा भी मिल जाता है। अब बात करते हैं भाई जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि क्या ये स्कॉर्पियो 2022 होने वाली है या फिर कोई और सेगमेंट की गाड़ी होने वाली है, जैसे कि अपनी जो फॉर्च्यूनर ग्लोस्टर या एंडेवर आती थी उस सेगमेंट की Mahindra की गाड़ी थी एक ऑल्टूरस जी फोर करके, तो क्या ये वो गाड़ी होने वाली है? क्योंकि भाई इसकी कद काटी से तो लग रहा है मुझे कि ये बड़ी एसयूवी है काफ़ी, और जैसे कि Mahindra वालों ने भी बताया the big daddy of SUV. तो कहीं पर भी गाड़ी में बैजिंग तो नहीं दे रखी भाई ऑब्वियसली स्कॉर्पियो की, तो हो सकता है ये स्कॉर्पियो ना हो, पुरानी वाली स्कॉर्पियो भी रहेगी और ये वाली जो है वो ऑल्ट्रोज़ जी फोर हो या फिर कोई नया नाम रखा जाए, बड़ी एसयूवी हो, तभी Mahindra भी बोल रहा है ना बिग डैडी ऑफ एसयूवी। मेरी तो उम्मीद है भाई बहुत है इससे कि ये बड़ी वाला ही सेगमेंट हो कोई, क्योंकि डिज़ाइन के मामले में अच्छी लग रही है और जो फॉर्चूनर वाला साइज़ अगर वो आ जाए ना तो भाई मज़ा आ जाएगा, फिर तो हम सोच सकते हैं इसको भी खरीदने का। बाकी इसके बारे में जो इंक्वायरी है आप Mahindra की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अपना नाम वगैरह डाल के कर सकते हो, मैंने भी यहाँ पर कर दी है। तो जैसी इसकी बुकिंग वुकिंग स्टार्ट होगी, लॉन्च होगी, तो आपको सब डिटेल्स मिल जाएगी Mahindra की तरफ से। खैर Mahindra दे ना दे, हम जैसे यूट्यूबर्स तो आपको दे ही देते हैं भाई टाइम टू टाइम, तो इसलिए सब्सक्राइब कर देना चैनल को। कैसी लगी आपको वीडियो बताना कमेंट सेक्शन में, और ये भी बताना पुराना डिज़ाइन ज़्यादा पसंद था स्कॉर्पियो का या ये वाला, या एक्चुअल में आपको लगता है ये स्कॉर्पियो ही है या कोई और व्हीकल है, तो वो भी सब कुछ बता देना कमेंट सेक्शन में। बाकी लाइक कर देना वीडियो को, और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.